हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी। मैं ओम शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल Chayan Mantra पर। तो जैसा कि आप सबको पता है नवरात्रि चल रहे होंगे, बहुत सारे लोगों का फास्ट भी होगा, बहुत सारे लोगों का नहीं भी होगा। तो आप सभी को नवरात्रों की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आज हम चलते हैं अपने टॉपिक पर, जो हम आपके लिए time and work की जो सीरीज रहती है ये शायद आज लास्ट सीरीज होगी, इसके बाद बाद में कोई और सीरीज देखेंगे। तो जैसे भी इन्फॉर्म होगा आप लोगों को बताया जाएगा। तो आप लोगों की पढ़ाई भी अच्छी चल रही होंगी, मस्त चल रही होंगी, ज़बरदस्त चल रही होंगी, आप लोग सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलते हैं अपने सीरीज पर। तो जैसा कि हमारी टीम हर बार आपके लिए लेकर आती है, फिर से आपके लिए लेकर आई है। इसमें क्या लिखा हुआ है, सुबह पढ़ो या रात को, हमेशा दिल में रखो इस बात को, सफल बनना है एक दिन आपको। तो ये ध्यान रखना, चाहे आप सुबह को पढ़ लो या पढ़ लो शाम को, दोपहर को, जब भी आपका मन करे कभी भी पढ़ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन कैसे पढ़ना, पूरे मन से पढ़ना। ऐसे नहीं है कि आपने कोई चैप्टर उठाया बस पढ़ना ही तो है, पढ़ के निकल गए, दिमाग में कुछ भरा नहीं, ऐसा कुछ नहीं करना है। आराम से पढ़ो, चाहे एक घंटा पढ़ो, आधे घंटा पढ़ो, लेकिन इतना मन से पढ़ना है आप लोगों को कि वो चीज़ आपके मन में पूरी तरह से बैठ जाए, पूरी तरह से घर कर जाए कि आप कभी भी इसको याद कर लो तुरंत एकदम हाजिर हो जाए। ठीक है, तो क्या लिखा है, सुबह पढ़ो या रात को, हमेशा दिल में रखो इस बात को, सफल बनना है एक दिन आपको। और क्या होगा, मन से पढ़ोगे ना, जो भी चीज मन से करोगे सफलता अपना आप मिल जाएगी। ठीक है, सफलता मिलेगी, माँ बाप का नाम भी रोशन होगा। अब ऐसे नहीं माँ बाप का नाम भी रोशन दो तरीके से कर सकते हो, तो करना आपको सफल बनने बनकर ही माँ बाप का नाम रोशन है। ऐसे नहीं कोई ऐप खोद दो तो उसमें भी चलो माँ बाप का नाम रोशन करने के लिए बोला था, लो कर दिया, तो वो वाला नाम रोशन नहीं करना है, नाम रोशन करना है, सफल बनना है आप लोगों को। तो चलते हैं अपनी सीरीज पर। तो हमारे सीरीज का पहला क्वेश्चन कब पूछा गया है, 2017 में ssc cgl में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब देखो इस क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, सबसे पहले हम अपना पेन चेंज कर लेते हैं। अब देखो क्वेश्चन में बोला गया है ए बी से तीन बटा चार समय में एक बटा दो काम करता है। इसका मतलब क्या है कि ए बी से तीन बटा चार समय में आधा काम करता है, बात सही है। यानी ए दिया गया है और बी दिया गया है, ये दो व्यक्ति दिए गए हैं। वो क्या काम कर रहा है, तीन बटा चार समय में, यानी जो टाइम ले रहा है उसमें कितना काम कर रहा है, आधा काम कर रहा है। तो इसको पूरा काम करने के लिए कितना समय लगेगा, जब इसका पूरा काम निकालेंगे तो कैसे, ये क्या होगा, दो से कट जाएगा, तो उसको पूरा काम करने में कितना समय लग जाएगा, टाइम इक्वल टू दो बाई थ्री, इतना समय लगेगा। इसका मतलब क्या है, यदि बी तीन काम कर रहा है तो उस समय में ए दो काम कर रहा है, बात सही है, क्योंकि ए कम काम कर रहा है, बी ज्यादा काम कर रहा है। अब आगे क्या दिया गया है, यदि ए और बी दोनों मिलकर एक काम को अट्ठारह दिन में करते हैं। अब देखो एक काम को अट्ठारह दिन में कर रहे हैं, ये एक दिन में दो काम कर रहा है, ए एक दिन में दो काम कर रहा है, बी एक दिन में तीन काम कर रहा है, बी ज्यादा काम कर रहा है। जब हमने दोनों को मिलाया, जब हम दोनों को मिलाएंगे तो दोनों एक दिन में कितना काम करेंगे, एक दिन में पांच काम कर रहे हैं। और इन्होंने लगातार कितने दिन तक काम किया, अट्ठारह दिन तक, क्योंकि ये अट्ठारह दिन में काम को खत्म कर देते हैं। इसका मतलब काम कितना हुआ हमारा, नब्बे काम हो गया। अब उसने पूछा क्या है, सीधे सीधे उसने पूछा है तो बी अकेला उस काम को कितने दिन में कर देगा। अब देखो उसने बी का पूछा है, हम ए का भी निकाल लेंगे, बी का भी निकाल लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब देखो इसने बी का पूछा है, यदि बी का पूछा है तो बी के पास जाएंगे, ए का पूछा है ए के पास जाएंगे, लेकिन निकालेंगे दोनों का। अब देखो हमारा काम कितना है टोटल, नब्बे, तो टोटल काम हमारा दिया है नब्बे, और बी का एक दिन का काम कितना है, तीन दे रखा है, बी का एक दिन का काम काटा हमने कितना आ गया, तीस। तो बी कितने दिन में, यानी तीस दिन में काम को पूरा कर लेगा, तीस दिन में बी काम को पूरा कर लेगा, क्योंकि बी का पहले पूछा गया है तो यहाँ पे बी का पहले लिखा हुआ है। उसके बाद हमने ए का भी निकालने की कोशिश करी, ए एक दिन में कितना काम कर रहा है, दो, टोटल काम कितना है नब्बे, तो दो से भाग दे दिया, एक दिन के काम से कितना आ गया पैंतालीस। तो इसका मतलब ए कितने दिन में कर रहा है, पैंतालीस दिन में काम पूरा करेगा। और दोनों को मिलाएंगे तो दोनों लिखा हुआ है अट्ठारह दिन में काम को पूरा कर लेंगे। सिंपल क्वेश्चन, कुछ कुछ, कुछ नहीं था क्वेश्चन में, बस देखने में ऐसा लग रहा था जैसे हार्ड हो, आसान है बिल्कुल। आगे चलते हैं। अब देखो ये क्वेश्चन दिया गया है, इसमें क्या पूछा गया है, सात आदमी आठ घंटे प्रतिदिन काम करके एक बटा काम कितने दिन में कर रहे हैं, छत्तीस दिन में। देखो ये मैं आप लोग को पिछली क्लास में बता चुका हूं, यदि जो बंदे, जो स्टूडेंट पहली बार इस लेक्चर को देख रहे हैं वो एक बार पहले वाला लेक्चर देख लें, उसमें क्लियर बताया हुआ है। फिर भी मैं एक बार आप लोग को बता देता हूं क्या होता है, एम वन गुना टी वन गुना डी वन गुना इफिशियंसी अपॉन क्या होता है डब्ल्यू वन, ये होता है वर्क होता है, और इक्वल टू क्या होता है एम टू गुना टी टू गुना डी टू, और यहाँ ये इफिशियंसी, यहाँ ई आ जाएगा, ठीक है, अपॉन क्या हो जाएगा डब्ल्यू टू। डब्ल्यू क्या होता है हमारा वर्क होता है, एम वन पहले आदमी, ये समय, ये दिन, और ये इफिशियंसी यानी क्षमता, और ये सेकंड वाली चीज हो गई, ठीक है। तो हम उसी के बेस पे करते हैं। अब देखो कि क्या दिया गया है, सात आदमी, तो देखो पहले एम वन दिया गया है सात आदमी, आठ घंटे मल्टीप्लाई आठ घंटे काम करके प्रतिदिन एक बटा काम। अब देखो काम क्या आता है, नीचे आता है, यानी एक बटा नीचे आ जाएगा, एक बटा तीन काम क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। कितने देर, छत्तीस दिन में कर सकता है, मल्टीप्लाई छत्तीस दिन में कर सकता है। फिर क्या बोला है, शेष काम को। अब देखो एक बटा तीन काम तो यहाँ पे पूरा हो गया, एक बटा तीन काम पूरा हो गया, काम कितना बचा, एक बटा तीन में से एक काम खत्म हो गया, तो काम कितना बचा, दो, कितने में से, तीन में से, यानी दो बटा तीन काम बचा। अब वो क्या बोल रहा है, शेष काम को चौबीस आदमी, कितने, चौबीस आदमी मल्टीप्लाई प्रतिदिन।
छह घंटे काम करके कितने दिन में करेंगे? दिन हमें नहीं पता तो हमने एक्स मान लिया या डी मान लो, जो भी आपको अच्छा लगे सुटेबल हो वो मान सकते हो, ठीक है। अब आपके सामने इक्वेशन आ गई, काट दो, तीन से तीन कट गया, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। फिर क्या हो गया, छह छंग छत्तीस, आठ तिया चौबीस, तीन दूनी छह और सात दूनी चौदह, चौदह तो यहाँ से बचा, वहां पे क्या बचा, वहां पे बचा एक्स बाई टू बचा, और इसका मल्टीपल हो जाएगा चौदह दूनी अट्ठाईस, यानी कितने दिन लगेंगे उसको, अट्ठाईस दिन। तो उसने बोला कितने दिन में समाप्त, पूरा काम समाप्त हो जाएगा, अट्ठाईस दिन में काम पूरा हमारा फिनिश हो जाएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, सी इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। बड़े सिंपल तरीके से, इसमें कुछ नहीं था, बस इसमें कैलकुलेशन थी और आपको ये करना है। इस प्रकार का कोई भी क्वेश्चन आ जाए आपको यही मेथड लगाना है, सिंपल तरीके से हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। अब देखो हमारे पास में ये वाला क्वेश्चन दिया गया है, इसमें क्या बोला गया है, एक छात्रावास में, ध्यान देना इस टाइप का क्वेश्चन खासकर छाव होते हैं ना, छावनी वाले होते हैं वो पूछे जाते हैं, फैक्ट्री वाले होते हैं वो पूछे जाते हैं। यहाँ पे क्या छात्रावास दिया गया, विद्यार्थी दिए गए, ये पूछा जा रहा है। तो इस टाइप के क्वेश्चन मोस्टली पूछे जा पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, एक छात्रावास में 200 विद्यार्थियों के लिए 50 दिन की खास सामग्री उपलब्ध है। इसका मतलब क्या है भाई, 200 विद्यार्थी हैं उनके लिए 50 दिन की सामग्री उपलब्ध है, यानी 200 विद्यार्थी लगातार जब 50 दिन तक उस खाने को खाएंगे तो समाप्त हो जाएगा। तो टोटल सामग्री कितनी हुई, टोटल सामग्री तो इतनी हुई 200 गुना 50, ये हमारी टोटल सामग्री तो है भाई। 200 विद्यार्थी प्रत्येक दिन खा रहे हैं सामग्री को, हमें नहीं पता कितनी है, लेकिन वो 50 दिन में समाप्त हो जाते हैं, तो सामग्री कितनी होगी, 200 गुना 50, ये इतनी सामग्री होगी हमारी। आगे क्या बोला उसने, 10 दिन बाद 50 विद्यार्थी छात्रावास में प्रवेश कर जाते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, उन 200 विद्यार्थियों ने 10 दिन तक खाना खाया, ठीक है भाई, 200 विद्यार्थियों ने उस 10 दिन तक खाना खाया तो 10 दिन में इतना खाना खा लिया होगा उन्होंने, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन क्या बोला, 10 दिन के बाद, भाई 10 दिन तो 200 ने खाया, 10 दिन के बाद कितने हो गए, 50 विद्यार्थी और हो गए, तो कितने विद्यार्थी हो गए, 250 विद्यार्थी। पहले 200 थे, अब 50 हो गए। अब उसने पूछा है तो वो भोजन सामग्री कितने दिन और चलेगी, हमें नहीं पता कितने दिन, मान लिया एक्स, तो एक्स दिन और चलेगी। इसका मतलब क्या है, ये दोनों इक्वल हो गए ना, टोटल सामग्री इतनी 200 ने 10 दिन तक खाई, अब 250 इतने दिन तक और खाएंगे, तो टोटल इक्वल बराबर हो गया, ठीक है। अब देखो 200 इधर है, 250, या तो मल्टीप्लाई कर लो या सीधा इसको इधर ले आओ, तो जब 200 कॉमन हो जाएगा, 50 में से 10 चले जाएंगे, क्या आ जाएंगे 200 गुना 40, ये आ गया इक्वल टू कितना आ जाएगा यहाँ पे 250 गुना एक्स। अब देखो जो यहां से काटा जा रहा है उसको काट दो। अब देखो पच्चीस से कम पच्चीस, जीरो, पच्चीस अट्ठे दो सौ, ठीक है, दस से चालीस कट गया तो कितना, आठ चौक बत्तीस, तो बत्तीस बराबर एक्स, यानी अब वो राशि कितने दिन और चलेगी, बत्तीस दिन और चलेगी। क्वेश्चन में कुछ नहीं था, एक लाइन का क्वेश्चन था, आप खुद देख लो, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, सी करेक्ट हो जाएगा। अब देखो इसमें मोस्टली ये भी, यहाँ पे तो दिन डायरेक्ट पूछा गया है, इसमें क्या पूछ लिया जाता है, कितने दिन और भी पूछा जाता है या कितने छात्रों को और जोड़ा जाए ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो छात्रों वाला भी मैं लेकर आया हूँ, ये छात्रों वाला 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, इसमें छात्रों के बारे में काउंट किया गया है। अब देखो इसमें क्या बोला गया है, एक छात्रावास में 200 विद्यार्थी हैं, ठीक है, तो 200 विद्यार्थी, पेन चेंज कर लेते हैं सबसे पहले। अब देखो भाई 200 विद्यार्थी दिए हैं, अब इन 200 विद्यार्थियों के लिए कितने दिन का भोजन है, चौवन दिन का, यानी सामग्री कितनी हो गई, 200 गुना चौवन। यहां तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब आगे क्या बोला गया, 15 दिन बाद। अब इसका मतलब क्या हुआ कि जो 200 विद्यार्थी थे इन्होंने 15 दिन तक खाना खाया, तो 15 दिन में कितना खत्म कर लिया होगा, 200 गुना 15, ये खत्म हो गया हमारा। भाई 200 विद्यार्थियों ने 15 दिन तक खाया, तभी तो 15 दिन बाद कुछ हुआ होगा। तो 15 दिन बाद क्या बोल रहे हैं, 15 दिन बाद कुछ विद्यार्थी और आ जाते हैं। अब टोटल विद्यार्थी कितने थे, 200 थे, हमें नहीं पता कितने आए, तो हमने कर दिया प्लस एक्स कर दिया हमने कि एक्स विद्यार्थी आए थे, तो 200 प्लस एक्स हो गया। तो बोलते हैं तो सामग्री कितने दिन और चलती है, 20 दिन और चलती है, तो मल्टीप्लाई कर दिया 20। जब मल्टीप्लाई 20 कर दिया तो ये क्या हो गया, टोटल सामग्री इक्वल टू ये हो गया, तो ये बराबर हो गई। अब देखो जो बच रहा है उसको काट लो, मैंने 200 इधर ले लिया, ये ये वाला पोर्शन को इधर लेके आए तो 200 कॉमन आ जाएगा, तो कितना बचेगा, चौवन में से 15 गए कितना आ गया, उनतालीस आ गया, इक्वल टू, तो उधर क्या है 200 प्लस एक्स और गुना 20, यहाँ पे 20 है, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं, जो काटा जा रहा है उसे काट दो, ठीक है। अब देखो 200 से कितनी बार जा रहा है ये, 10 बार, 200 से 10 बार जा रहा है, कितना आ गया 390 इक्वल टू कितना आ गया 200 प्लस एक्स, ये इधर आ जाए तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा 190। तो टोटल कितने विद्यार्थी आए थे, 190 विद्यार्थी आए थे। भाई 200 विद्यार्थी थे, 200 विद्यार्थी चौवन दिन में वो भोजन सामग्री खत्म कर लेते हैं, लेकिन वो क्या बोलता है 15 दिन बाद कुछ विद्यार्थी और आ गए, हमें नहीं पता कितने, तो 200 ने 15 दिन तक भोजन किया। अब 15 दिन बाद कितने विद्यार्थी आ गए, 190 विद्यार्थी आ गए, तो 190 विद्यार्थी उसको भोजन को 20 दिन में खत्म कर देंगे। तो सिंपल तरीका, कोई दिक्कत नहीं थी इसमें, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन आप आपके सामने, इसमें क्या पूछा है, 40 आदमी, आप ध्यान देना ये भी अच्छा क्वेश्चन है, कब पूछा गया, ssc 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब देखो इसमें क्या बोले गए, 40 आदमी किसी काम को 40 दिन में समाप्त कर देते हैं।
ठीक है, अब देखो आदमी कितने दिए गए हैं, चालीस दिए गए हैं। चालीस आदमी किसी काम को चालीस दिन में समाप्त कर देते हैं। इसका मतलब टाइम काम कितना दिया गया है, सोलह सौ। काम हमारा सोलह सौ है। भाई एक आदमी एक दिन में हमें नहीं पता कितना काम कर रहा है, लेकिन वो बोला है चालीस आदमी किसी काम को चालीस दिन में करते हैं। इसका मतलब क्या है, चालीस आदमी लगातार चालीस दिन तक काम करते हैं तो काम हमारा सोलह सौ हुआ, सोलह सौ काम हमारा खत्म हो जाता है चालीस दिन में। आगे क्या बोला उसने, प्रत्येक दस दिन के बाद पांच मजदूर कम काम छोड़कर चले जाते हैं। अब देखो ये चीज इंटरेस्टिंग है, प्रत्येक दस दिन के बाद काम छोड़कर पांच आदमी चले जाते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, चालीस आदमी काम करने के लिए लगे तो चालीस आदमियों ने चालीस आदमियों ने दस दिन तक काम किया। भाई दस दिन तक चालीस आदमियों ने काम किया, काम कितना हुआ हमारा, चार सौ हुआ। क्योंकि वो क्या बोला है, प्रत्येक दस दिन बाद काम छोड़ के चले जाते हैं। तो दस दिन तक चालीस आदमी लगे, फिर अगले जब दस दिन आएंगे, तो जब अगले दस दिन आएंगे तो पांच आदमी काम छोड़ के चले गए, कितने बचे, पैंतीस। तो काम कितना हुआ, तीन सौ पचास इन्होंने किया, तीन सौ पचास इन्होंने कर दिया। फिर अगले दस दिन पे आ जाऊं, अगले दस दिन पे कितने काम आदमी हो जाएंगे, तीस हो जाएंगे। काम कितना हुआ, तीन सौ, इन्होंने तीन सौ काम कर दिया। अगले दस दिन पे आऊं, कितने, पच्चीस आदमी आएंगे। अब काम कितना हो गया हमारा, ढाई सौ हो गया। फिर अगले दस दिन पे आऊं, कितने आएंगे आदमी, बीस हो जाएंगे। काम कितना किया इन्होंने, दो सौ काम किया। ठीक है, तो टोटल कितने, पचास काम हो गए। अब पहले एक बार इनको जोड़ लेते हैं कितना बैठ रहा है। तो देखो कितना आ गया, सीधा सीधा पांच, पांच दस की जीरो हासिल एक, ठीक है, जीरो ऑलरेडी है, हासिल एक, चार चार आठ, आठ तीन ग्यारह और दो, ग्यारह और चार कितने होंगे, पंद्रह, यानी पंद्रह सौ काम यहां तक खत्म हो गया हमारा। अब ये पंद्रह सौ काम यदि हम इसमें आगे दस और लेते हैं, दस दिन बाद पंद्रह और आएंगे तो कितना होगा, डेढ़ सौ, तो इसमें सोलह सौ पचास हो जाएगा, जो कि हमारा सोलह सौ पचास काम नहीं है, हमें कितना लेना है, सोलह सौ, क्योंकि काम हमारा सोलह सौ है, तो हम यहीं पर रुक जाएंगे। अब देखो यहां तक टोटल कितने दिन, दस बीस तीस चालीस पचास, यानी पचास दिन में, पचास दिन में कितना काम खत्म हो गया, पंद्रह सौ काम खत्म हो गया। काम कितना है टोटल, सोलह सौ काम है। काम कितना बचा, सौ काम बचा। अब काम कितना बचा है, सौ। ये जो सौ काम है इसको करने के लिए कितने व्यक्ति आएंगे भाई, दस दिन बाद, हर दस दिन बाद पांच व्यक्ति छोड़ के चले जाते हैं। लास्ट कितने व्यक्ति थे, बीस व्यक्ति थे। अब दस दिन बाद कौन काम करने के लिए आएगा, पंद्रह व्यक्ति तो आएंगे काम करने के लिए। यानी ये जो सौ काम है इसको कितने व्यक्ति करेंगे, पंद्रह व्यक्ति करेंगे। सौ काम को पंद्रह व्यक्ति करेंगे। काट लो इसको, कितनी बार जा रहा है, पांच दूनी दस, जीरो, पांच तिया पंद्रह, यानी तीन, यानी कितने, बीस बटे तीन। और बीस बटे तीन को हम क्या कर सकते हैं, छह सही।
कितना आएगा? तीन छिंग अठारह, दो बटा तीन। कर सकते हैं छह सही, दो बटा तीन बिल्कुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब पचास काम ये रहा, पचास दिन का काम ये रहा और छह दिन का काम ये रहा, तो कितना हो जाएगा? पचास दिन ये छह सही दो बटा तीन दिन, ये तो कितना हो जाएगा टोटल? छप्पन सही दो बटा तीन दिन। ठीक है, तो इसमें पूछा क्या गया, इसका राइट आंसर डी आ गया। तो कितने दिन में काम समाप्त होगा? छप्पन सही दो बटे तीन दिन में काम समाप्त हो जाएगा। बड़े सिंपल तरीके से जैसे जैसे बोला गया है सेम वैसे ही किया गया है, इसमें कुछ एक्स्ट्रा इफेक्ट नहीं दिया गया। ठीक है, अब आगे की तरफ चलते हैं। आगे कौन सा क्वेश्चन है? तो दोस्तों हमारे क्वेश्चन यहीं तक थे। आप लोगों को क्लास कैसी लगी जरूर बताना। आपसे निवेदन है ये करना मत भूलना, मत भूलना, बेल घंटी के लिए भी मत भूलना। ये मेरे लिए आप लोगों ने मुझको देखा सुना, बहुत बहुत आप लोगों का धन्यवाद। नवरात्रे अच्छे से बनाना, त्योहार चल रहे हैं, त्योहार नवरात्र दशहरा आएगा, बनाना अच्छे से। ठीक है, मैं आपसे विदा लेता हूँ, धन्यवाद।